आज हम लोग Cake बनाने से पहले ना, पहले Cake बनाने का जो डेकोरेशन है, जो कैंडी है ना, वो बना के बनाएँगे पहले, मतलब बना के रखूँगी, उसके बाद मैं Cake बनाऊँगी। तो मैंने चीनी ले लिया है, चीनी में कुछ भी नहीं डालना है और आप इसको डाल के बस थोड़ा-थोड़ा चलाते रहे, नहीं भी चलाएँगे तो अच्छे से वो मेल्ट हो जाएगी। धीमी आँच पे बनाइएगा। और जानते हैं ये 2 किलो का बड़ा सा Cake मुझे बनाना है, बड़ा सा तो बनाना था, बनते-बनते इतना बड़ा हो गया कि मतलब क्या ही बोलूँ, बड़ा मुश्किल से मैं उसको पैक की पैकिंग सब दिखाई हूँ। और इसमें आप ध्यान रखिएगा कि आपको सादा चीनी का यूज़ नहीं करना, जो हम घर में चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं, जान रहे हैं क्यों? क्योंकि वो हो जाएगा ऐसा कैरमल, और जब उसमें कलर डालेंगे ना तो भैया कलर जिस कलर का आप डालेंगे बनेगा ही नहीं। मैं इसमें एक में डाली हल्का आसमानी और एक में डाली हल्का पिंक, और ये बनते बनते देखिए एक ऑरेंज बन गया और एक ग्रीन बन गया। वो क्यों बना? क्योंकि ये कलर ना कैरमल होके जो पीला हो जाता है ना, मतलब लाल जैसा, वो अगर आप कैस्टर शुगर का यूज़ करेंगे तो आपका कैरमल एकदम वाइट बनेगा। और बिल्कुल मतलब मैं जब बना रही थी ना तो मुझे बिल्कुल ध्यान नहीं था, जब ये पूरा मैं बना ली, जब कलर इसमें डाली ना तब ध्यान में आया कि भैया मैंने क्या कर लिया है। और जो Cake था उसमें जिस कलर का ड्रिपर है सेम उसी कलर की आइस वाली कैंडी भी है। लास्ट मोमेंट पे मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया, कैंडी लगाया है Cake में, लेकिन थोड़ा सा और भी अलग से डेकोरेशन कर दिया ताकि कस्टमर को बिल्कुल पता ना चले। वैसे ये वीडियो देखती हैं वो, और वो हर बार हर साल मतलब उन्होंने वो 3 साल से मुझसे Cake ले रही हैं और हर साल मुझसे ही Cake लेती हैं अपनी बेटी के बर्थडे पे। तो इस बार का बड़ा ही Cake था। तो ये देखिए मैं ये जल्दी-जल्दी काम करेगा, ये मैक्रोन का सीट है और जल्दी-जल्दी काम करेगा। और अगर आपके पास मैक्रोन वाला सीट नहीं है तो नॉर्मल किसी भी स्टील की प्लेट पे कर लीजिएगा, बड़ी आसानी से निकल जाता है ये। ये दूसरा वाला जो ऑरेंज कलर का, ये देखिए धीरे-धीरे गाढ़ा हो जाता है। भैया जो कटोरी में चिपका था ना, वो आज कल ही मैंने ये बना तो आज उसको धो धो के थक गई थी, फिर गर्म पानी उसमें डाल के रखा तब जाके वो निकला। तो जितनी जल्दी आप कर सकते हैं काम उतनी जल्दी करिएगा, हाथ पैर बचा के करिएगा, क्योंकि गर्म बहुत भयंकर होता है। एक बार चिपक गया तो सीधा हाथ का स्किन लेके ही निकलेगा, इसलिए एकदम आराम से ध्यान से करिएगा, ठीक है। ये बना तो रही थी लेकिन टेंशन मुझे बहुत ही ज़्यादा हो रहा था, इसलिए क्योंकि वही कलर वो नहीं था जो कलर चाहिए, एकदम डिफरेंट कलर, मतलब मुझे हर एकदम पीच पिंक चाहिए था और आसमानी जो एकदम स्नो वाला आसमानी होता है ना, वो वाला चाहिए था। लेकिन बनते बनते देख रहे हैं ना, तो इसलिए ध्यान से आप कैस्टर शुगर का यूज़ करिएगा तब। और ये तुरंत सेट हो जाती है कैंडी, 3 से 4 मिनट लगेगा, इतनी जल्दी आपकी chocolate भी सेट नहीं होती है। देख रहे हैं ना कटोरी में पूरी जम गई है, देखिए अभी निकल रही थी, अब निकलना भी बंद हो गया, ये देखिए इतनी जल्दी सेट होती है। तो ये कैंडी और बना के आप स्टोर भी कर सकते हैं आराम से, एयरटाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए, और जब आपको लगे कि Cake के ऊपर लगाना है तब आप लगा दीजिए। यहाँ देखिए पूरा तार तार अब निकलने लगा है, देख रहे हैं ना। तो ध्यान से, और बस इतना ही बन पाया मेरे से, क्यों इतनी जल्दी कर रही थी तो ही सिर्फ इतना ही बन पाया। तो ये हमने पूरा कंप्लीट कर लिया, उसके ऊपर डाल दिया स्प्रिंकल। अब कलरफुल वाले डाल दीजिए, ऐसा वाइट वाला डालिए, गोल्डन वाले डालिए।
तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं रेनू और आज आप आए हैं Gokul Kitchen में, Gokul Kitchen में, Gokul Kitchen में और Gokul Kitchen में मैं आज बनाने जा रही हूँ टू टायर का बड़ा सा Cake. अब सोचो कि टू टायर का बड़ा सा Cake मतलब कितना बड़ा भैया, दिखाऊँगी दिखाऊँगी कितना बड़ा बनाने जा रही हूँ। और जा रही हूँ बढ़िया वाली गनाश बनाने। मेरी ये जो जादू का पैन है ना, जिससे मैं गनाश को ख़त्म होने नहीं देती, मतलब आज बनाया और दो दिन के अंदर गनाश ख़त्म होनी चाहिए। अगर आपकी दो दिन में नहीं ख़त्म होती, पंद्रह दिन में ख़त्म होती है, तो भी टेंशन वाली बात नहीं है। कैसे बनानी है जो जानते हैं, जो रेगुलर मुझे देख रहे हैं उनको तो पता है कि कैसे बनाती हूँ, और जो बिल्कुल नए हैं जिन्हें नहीं पता है तो वो कैसे बनाएंगे, तो उनके लिए आज मैं बताऊंगी। तो पहले ये लिक्विड वाला जो व्हिपिंग क्रीम है ना भैया, जिसको मैं कहती हूँ जादू, तो जादू कुछ नहीं होता, कोई स्पेशल ट्रिक नहीं बताता है, कोई नहीं बताता है। मैं बता रही हूँ कि स्पेशल ट्रिक क्या है, कोई स्पेशल ट्रिक नहीं है इसमें। आपकी क्रीम एकदम ऐसी वाली लिक्विड ही होनी चाहिए और बिल्कुल चिल्ड होनी चाहिए। यही दो ट्रिक है भाई व्हिप क्रीम बनाने का। कोई ये कह देना कि मैं सीक्रेट तरीका बता रही हूँ, नाम बदल दीजिएगा मेरा <laughs> कि मेरा नाम Gokul Kitchen है, रेनू सिंह है, ठीक है। तो चलिए फटाफट से, कुछ नहीं करना भैया, आप बीटर ले लीजिए 300 वाट का, 350 वाट का, और क्रीम ले लीजिए लिक्विड ही और चिल्ड, मतलब कोई माइका लाल नहीं रोक सकता आपका क्रीम बड़े, कोई सी भी ब्रांड का ले लीजिए, किसी भी लोकल ब्रांड कोई भी चलेगी, आपकी व्हिप क्रीम एकदम बढ़िया स्मूथ बनेगी। तो मैं अभी फिलहाल बीट करके लाती हूँ। मेरा बीटर वो कोने में रखा हुआ है, क्योंकि जब भी मेरा ज़्यादा Cake का ऑर्डर हो तो मैं कभी भी खड़े होकर ज़्यादा देर तक काम नहीं करती, मैं थोड़ी थक जाती हूँ। वो साइड में कहाँ गया भाई, वो देखिए वहाँ, वो देखिए वहाँ, ठीक है, वहाँ वहाँ पे है बीटर। अभी कोने में जाके मैं बैठ के बीट करके आती हूँ। और यहाँ रखा है मेरा ओवन बेचारा अभी, क्योंकि मुझे यहाँ अभी बेक करना था तो मैंने टेबल पे लगा दिया है, नहीं तो ओवन मेरा किचन में होता है। और एक और बहुत बड़ी सी खुशखबरी देने वाली, बहुत ही जल्दी आपकी Gokul Kitchen का अच्छा वाला स्टूडियो, मतलब बहुत बड़ा वाला नहीं बोलूँगी बट बढ़िया वाली स्टूडियो रेडी कर रही हूँ। और जो अभी नेक्स्ट हमारी कमिंग क्लास है ना 28 मार्च वाली, तो वो क्लास मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं अपनी वो वर्कशॉप अपने स्टूडियो में करूं। और ये सब सिर्फ आप लोग की वजह से हुआ, तो आप लोग को जितना thank you बोलूँ उतना कम है। और एकदम दिल से, एकदम मतलब एकदम आप लोग के हाथ पैर जोड़ के बोलूँगी कि मतलब दिल से शुक्रिया, धन्यवाद मुझे यहाँ तक पहुँचाने के लिए और इतना प्यार और सपोर्ट करने के लिए। चलिए आज की पहले वीडियो देख लेते हैं, तो फिर आप लोग बोर होके बाहर जाएंगे। तो अभी फिलहाल मैं चलती हूँ। ये रहा हमारा बीटर और बैठ के सारे क्रीम को मैं बीट कर दूंगी, ठीक है, आराम से ऐसे। तो ये देखिए, बिना मैंने क्रीम रेडी की है और आपने देखी मैंने कितनी मिनट में किया, कुछ भी अलग से ऐड नहीं किया और एकदम बढ़िया वाली आपकी क्रीम रेडी हुई है। और बीटर, मुझे पता था कि बीटर लोग जरूर पूछेंगे कि दीदी आपने कौन सा बीटर लिया, कितने वाट का बीटर लिया। तो ये जो मेरा बीटर है वो है 300 वाट का, ठीक है, 300 वाट का ये बीटर है।
और काफ़ी हैवी है। जब भी आप बीटर खरीदने जाएंगे तो मैं तो कहती हूँ कि मतलब जब भी आप बीटर लीजिए तो ये वाला जो है ना इसका नॉब ये निकाल के और फिर बीटर को हाथ में, अगर आप ऑफलाइन ले रहे हैं तो ऑनलाइन में तो आप ये काम नहीं कर पाएंगे। आपका ये मोटर हैवी होना चाहिए। अगर आपका ये मोटर हैवी है ना भाई, क्रीम आपकी ऐसी वाली बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो दो ट्रिक तो मैंने बताई थी कि क्रीम आपकी लिक्विड ही होनी चाहिए, दूसरी एकदम ठंडी होनी चाहिए, और तीसरा आपका मेन रोल जो भैया करता है ना वो है आपका ये बढ़िया वाला बीटर। तो कम से कम बीटर आपकी 300 वाट की होनी चाहिए, ऊपर की है तो और अच्छी बात है, 350 वाट ले लीजिए, 400 वाट ले लीजिए, चलेगा, बट बीटर आप 300 वाट से ऊपर का ही लीजिएगा। चलिए तो हमारा क्रीम तो रेडी हो गया है, और क्रीम मैंने और भी बना के रख लिया है क्योंकि बड़ा Cake है तो ढेर सारा क्रीम चाहिए। और अब चलते हैं हमारा जादू वाला गनाश रेडी करते हैं। तो जल्दी से चलिए फटाफट। के लिए मैंने ले लिया अपना डार्क कंपाउंड। तो कितना लेना है डार्क कंपाउंड? डार्क कंपाउंड आपको लेना है, ये देखिए आधा रेशियो हमेशा ध्यान रखना है। डार्क कंपाउंड जब भी लेंगे तो टू वन का रेशियो रखना है, ठीक है। और हमारी क्लासेस भी स्टार्ट हो रही है, पता है ना, 28 मार्च से। तो जो ऑनलाइन में भी इंटरेस्टेड हो, कहीं से भी आप इंडिया के किसी भी कोने में है ना, तो भी आप मेरी ऑनलाइन वाली, हाँ इंडिया के बाहर के भी, इंडिया मेरी बेटी बता रही मम्मी इंडिया के बाहर के भी, बिल्कुल इंडिया के बाहर के भी, तो टू वन का रेशियो लेना है, ठीक है। अगर ये 200 ग्राम हमने chocolate की पट्टी ले ली है तो 100 एम एल आपको लेना है, या तो मैं तो इसी से नॉर्मली बनाती हूँ क्योंकि हर बार सबके पास अमूल की फ्रेश क्रीम नहीं होती है। अगर है तो एकदम बेस्ट एंड बेस्ट है भाई, आप वो यूज़ करिए, बट अगर नहीं है तो फिर आपको यही यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसको पहले कट कर लेती हूँ। तो मैं दो किलो का Cake बना रही हूँ तो कितना लगेगा? हाफ के जी Cake में हमेशा मैं एक पट्टी पूरी यूज़ करती हूँ, अंदर की लेयरिंग बाहर की कवरिंग दोनों मैं इसी में कर लेती हूँ, ठीक है। अगर कस्टमर ने दिए हैं कुछ एक्स्ट्रा, अगर आपने जो चार्ज किया वो चार्ज पे, तो अगर एक्स्ट्रा में भी लगाने तो हाफ कट्टी, हाफ पट्टी की कट्टी, हाफ पट्टी का आप डेकोरेशन भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये 200 ग्राम है तो वन के जी में जाएगा। तो मैं पूरा चार पट्टी यूज़ करने वाली हूँ इस अपने गनाश बनाने को लेके, ठीक है, गनाश में। तो इसको क्या करूँगी, पहले ऐसे छोटा छोटा चॉप कर लीजिए, ठीक है। तो एकदम बढ़िया जल्दी से चॉप हो जाता है ना, एकदम पतला पतला, तो फिर जल्दी से मेल्ट भी हो जाएगा और प्रॉपर एकदम बढ़िया। और कुछ भी इसमें अलग से एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना भाई, आप बिल्कुल परेशान मत होइए कि इसमें न्यूट्रल जेल डालना है शाइन के लिए, बटर डालना है शाइन के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। आप ये गनाश पंद्रह दिन तक आराम से स्टोर करके रखेंगे, कुछ भी नहीं होगा, ठीक। तो चलिए बताती हूँ। तो मैंने इसे पूरा का पूरा 400 ग्राम डाल दिया है अपना chocolate मतलब कंपाउंड, और 200 ml इसमें जाएगा अपना व्हिपिंग क्रीम। तो मैंने थोड़ा सा डाला था, भूल गई थी, कैमरा बीच में बंद हो गया था। तो अभी हमने इसमें पूरा का पूरा 200 ml डाल दिया है अपना ट्रोपोलाइट, और इसे चल के हम पहले मिक्स करते हैं गैस पे।
तो अच्छे से गैस को कर लीजिए ऑन, आँच को कर लीजिए कम। <laughs> गैस को कर लीजिए ऑन और आँच को कर लीजिए कम। कितना बढ़िया बन गया देखिए। और धीरे धीरे ना ये मेल्ट हो जाएगा अपने आप ही। तो मैं एक हाथ में मोबाइल रखी हूँ और एक हाथ से चला रही हूँ, इसे अच्छे से चल नहीं पा रहा है, पर आप ऐसा मत करिएगा, मोबाइल को साइड में रख दीजिएगा फिर करिएगा, ठीक है। आँच एकदम कम रखा है, एकदम धीमी रखा है और धीरे धीरे आपको तीन से चार मिनट लगेगा, एकदम बढ़िया मेल्ट हो जाएगा, देख रहे हैं ना। और अलग से आप कुछ भी इसमें ऐड मत करिएगा, ऐसे ही देखिए इतनी बढ़िया बनती है। बस इतना ध्यान रखना आपको कि जब भी आप ऊपर पोरिंग करेंगे ना Cake के ऊपर, तब अपनी गनाश को एकदम अच्छे से छान लीजिए। तो ये आपकी साइनी वाली जो गनाश है वो हो गई है रेडी। देखिए बिल्कुल एकदम सुपर्ब बनती है, एकदम बढ़िया। ये देखिए दिख रहा है ना शाइन, इसमें कुछ नहीं ऐड किया है, ना न्यूट्रल जेल, ना बटर, ना घी, ना तेल, कुछ भी नहीं। बहुत सारे लोग तेल भी अभी ऐड करने लगे हैं, आपको तेल भी ऐड, ऑलरेडी उसमें इतना सारा तेल होता है। तो ये जो देख रहे हैं ना, ये सात इंच का Cake टिन है और इसमें मैंने दो बार बेस बनाया है, ठीक है। तो ये दोनों मिला के डेढ़ के जी का हमें Cake बनाना है और जो छोटा दूसरा वाला देख रहे हैं ना, उसे भी हमें आधा किलो का बनाना है हाइट में। तो ये मैंने अलग इसे बेक किया है और वो दोनों को एक साथ अलग बेक किया है, ठीक है। अब चलते हैं कटिंग के लिए। तो कटिंग के लिए क्या करना है, कुछ नहीं करना है। आप अगर थ्रेड से कट करना चाहते हैं तो थ्रेड से कट कर लीजिए, मतलब धागा जो सिलाई वाला धागा होता है उससे, नहीं तो चाकू है तो चाकू से बढ़िया से जो नाइफ है, ये मत बोलिएगा कि ब्रेड नाइफ लेनी ज़रूरी है क्या, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि जैसे बड़े-बड़े प्रोफेशनल लोग कट करते हैं, अगर वो क्या बोलते हैं ब्रेड नाइफ से, तो आप ले सकते हैं, लेकिन मुझसे तो ब्रेड नाइफ से ज़्यादा ही जो अपनी फेरी वाले जो चाकू बेचते हैं ना, मुझे तो लगता है कि बेस्ट एंड बेस्ट है भाई, आप इसी से काम करिए, क्यों इतना पैसा खर्चा करना, कटना ही तो है हमें Cake, और एकदम अच्छे से कटता है, एकदम बढ़िया। तो ये हो गया। अब आते हैं जो दूसरा पतला वाला की बारी, ये भी मैंने हाफ के जी का ही बेस रेडी किया था। फिर बाद में जो एक और बेस मैं बनाई उसमें मैंने एक्स्ट्रा प्रीमिक्स ऐड किया ताकि एकदम बढ़िया से मतलब ये हो जाए हमारा पूरा डेढ़ के जी हमारा Cake रेडी होना ही चाहिए। तो दो कप से थोड़ा सा कम मैंने लिया था क्योंकि उसमें हमें ऑलरेडी ऊपर से वो कोको पाउडर ऐड करना ही पड़ता है। तो ये देखिए ये पूरा मिला के हमने डेढ़ के जी का Cake दोनों को मिला के रेडी कर लिया। ये सात इंच वाले ही Cake टिन, और इतना सुपर सॉफ्ट बनता है ना, ये देखिए दिख रहा है ऐसे। तो आप बना के रेडी करके रख सकते हैं, स्टोर करके प्रीमिक्स जो होममेड वाली है हमारी वो। और तीनों चारों होममेड प्रीमिक्स की रेसिपी मैंने अपलोड की है, चाहे वो रेड वेलवेट हो, चाहे chocolate हो, चाहे वनीला हो। वनीला की तो तीन तीन मैंने रेसिपी होममेड वाली की अलग से की है। एक नॉर्मल सिर्फ साइट्रिक एसिड के साथ की है, एक एक ज़मतम गम और बाकी और भी दो प्रोटीन वे, ये सब ऐड करके मैंने बनाई है। मतलब कमर्शियल भी किया है और नॉर्मल होममेड भी किया है। आप दोनों में से जो आपको अच्छा लगे वो आप मेरे चैनल पे जाइए, Gokul Kitchen प्रीमिक्स लिखिए, मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो डाल दिया अपने क्रीम में ढेर सारा गनाश, गनाश डाल के एकदम बढ़िया से कर लीजिए मिक्स, एकदम अच्छे से मिक्स करिएगा ताकि हर जगह पूरे क्रीम में एकदम अच्छे से अपनी गनाश की जो लेयर है ना वो आ जाए। फिर ले लिया स्पॉन्ज, स्पॉन्ज को कर देंगे सोक। तो सोक कैसे करेंगे, आप चीनी पानी ले सकते हैं, नॉर्मल सादा पानी ले सकते हैं, ठंडा एकदम चिल्ड सादा पानी ले सकते हैं, नहीं तो जो आती है अपनी ग्लूकोज, ग्लूकोज आती है ना मार्केट में जो मेडिकल में मिलती है वो, और पानी, इन दोनों को मिला के भी आप ले सकते हैं। मतलब बहुत सारा ऑप्शन है, आपको जो अच्छा लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। बढ़िया से क्रीम को फैला दीजिए और उसके ऊपर डाल दीजिए गनाश।
तो ये रहा हमारा गनाश, देखिए कितना बस मस्त एकदम शाइनी वाली गनाश है। तो आप डाल दीजिए और हर लेयर में मैं अच्छे से गनाश डालूँगी ताकि टेस्ट एकदम अच्छा आए इसके लिए। तो डाल दिया गनाश, अभी रखेंगे वापस से दूसरी वाली लेयर। तो मैं यहाँ पे फटाफट अब फास्ट करने वाली हूँ क्योंकि फिर बहुत टाइम हो जाएगा। सिर्फ ये लेयरिंग दिखाऊंगी तो लेयरिंग दिखाने के लिए भी आपको बीस मिनट लग जाएगा, क्योंकि बड़ा Cake है तो टाइम लग जाता है लेयर बनाने के लिए भी। तो वापस से हमने सोक कर दिया अच्छे से, दो ही लेयर अब आपको दिखाऊंगी। फिर वापस से क्रीम लगानी है, एकदम बढ़िया से फैलानी है और ज़रूरी बिल्कुल नहीं है कि ऊपर वाली जो सरफेस है ना वो एकदम पूरा भैया क्लीन होना चाहिए, ऐसा कुछ बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। अंदर तो दिखता ही नहीं है, आप चाहे टूट जाए आपका बेस तो आप उसको अच्छे से कर लीजिए, चाहे जैसे करिए। तो वापस हमने डाल दिया ढेर सारा गनाश और अब करेंगे हम लोग इसकी, अ, आइसिंग। ये आइसिंग मतलब पूरा फैलाने वाले, पूरा फैलाने वाली। ये देखिए बढ़िया से फैल गया। आपको इसमें चोको चिप्स डालना है, चोको सेविंग डालना है, जो डालना है सब कुछ डाल के एकदम बढ़िया से बना सकते। तो यहाँ से स्पीड को कर दिया है एकदम फास्ट हम फास्ट, देखिए एकदम ऐसे फास्ट करके Cake को रेडी कर लीजिए। ये देखिए ऐसे ऐसे इतनी स्पीड तेज करनी है, एकदम फटाफट दूसरी लेयर रखते जाइए, ऊपर से फिर अपना, अ, क्रीम लगाइए, फिर ढेर सारा गनाश लगाइए और फिर ऐसे करके। और मैंने इसलिए ही की है ताकि हमारे कस्टमर अगर ये वीडियो देख रहे होंगे तो उन्हें पता चलना चाहिए कि हाँ भाई अंदर हमने अच्छे से गनाश फिल करी है। और ये Cake मैंने पंद्रह सौ रुपये में उन्हें दिया था दो किलो, क्योंकि हमारे यहाँ सेवन हंड्रेड के जी का ही चलता है Cake इसके लिए। फिर मैंने लिया वाइट वाली क्रीम और उससे कर देंगे हम लोग पूरे Cake की कवरिंग। पूरा ये Cake वाइट था, ऊपर वाला भी पूरा प्रॉपर वाइट था, नीचे वाला भी पूरा प्रॉपर वाइट था। तो एकदम बढ़िया से इसको देखिए, छोटा वाला जो हमने बनाया था ना ये वो है और बड़ा वाला, दोनों को एक साथ अच्छे से हमने उसको क्लीन किया। और फिर इसको रखेंगे थोड़ा देर सेट होने के लिए। जब सेट हो जाएगा तो ये बड़ा वाला हमारा देखिए डेढ़ के जी का है, लेकिन दिखने में इतना बड़ा लग रहा था, पता नहीं मैंने तो वेट किया ही नहीं देने से पहले, मुझे तो ढाई के जी तक चला गया था बनने के बाद। फिर नीचे हमने थोड़ा सा गनाश लगाया और फिर ये उठा लिया अपने पैलेट ने। और ये बिल्कुल भी सेट नहीं है अभी, ये बिल्कुल भी सेट नहीं है। और बड़ा Cake जब भी उठाएगा तो ज़रा ध्यान से उठाएगा, थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, क्योंकि छोटा Cake तो नॉर्मल एक नाइफ पे उठा के हम लोग रख देते हैं, लेकिन ये बड़ा वाले में थोड़ा सा डर लगता है। फिर ये छो-, छोटा वाला था ना, ये उसमें भी हमने सेम वैसे ही किया, एक लेयर रखा, सोक किया, क्रीम लगाया, गनाश लगाया और फिर इसको भी इसकी फाइनल आइसिंग करके और फिर इसको मैंने थोड़ा देर रखा था सेट होने के लिए और थोड़ा देर उसको भी रखा था सेट होने के लिए, ताकि जब दोनों अच्छे से सेट हो जाएगा तब हम उसके ऊपर तीसरी वाली लेयर, ठीक है। तो अच्छे से एकदम से क्लीन करिएगा। और जब भी मैं, मुझे ऐसा लगता है ना कि जब भी मैं, देखिए इसमें मैंने पेपर डबल डाल दिया है, पाँच पाँच मैंने डाला है, ठीक है। वो डालते वक्त उस टाइम वीडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ है। और जो Cake की फ़ोटो उन्होंने भेजी थी ना, उस पर ना ये नीचे एक बेस था, ऊपर आपकी Cake थी, उसके ऊपर ना फिर से बेस के ऊपर ही Cake रखा हुआ था, ऐसे जैसे मैं अभी रख के दिखा रही हूँ ना, ऐसे ही रखा हुआ था, लेकिन वाइट कलर का था और मेरे पास वाइट बेस था नहीं छोटे में, तो मैंने ये गोल्डन वाला ही लगा दिया। लेकिन बाद में मुझे लगा कि अच्छा नहीं लग रहा है, तो फिर मैंने वहाँ पर डिज़ाइन बना के उस बेस को कवर कर दिया।
और फिर मैंने क्या किया, ले लिया है ये वाइट ग्लेज़, वाइट ग्लेज़ लिया, इसमें डाल दिया हमने हल्का स्काई ब्लू कलर और एक में डाल दिया है हल्का सा पिंक कलर, ठीक है। और ये ग्लेज़ भी हल्का सा मीठा होता है और खाने में taste सही होता है, अच्छा लगता है। तो फिर इसे क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे पिंक और ब्लू को, फिर पाइपिंग बैग में लिया। अब देखिए जिस कलर का ये देख रहे हैं ना कैंडी, हमें इसी कलर की चाहिए थी, लेकिन जो हमने नॉर्मल सादा चीनी यूज़ किया ना उसकी वजह से वो कैरमल एकदम से लाल हो गया। और फिर लाल में आप कलर ऐड करेंगे तो भैया लाल मतलब ऑरेंज जैसा हो गया। अब उसमें हम पीला, पीला कह रहे हैं, हल्का ब्लू कलर डाला तो ग्रीन में बदल गया और <laughs> रेड कलर डाला तो ऑरेंज में बदल गया। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि भाई Cake के ऊपर लगाऊंगी कैसे, एकदम मैं टेंशन में थी। और तब तक सर जी मेरे पास थे नहीं, फिर सर जी आ गए, फिर बोले अरे आपके पास बहुत सारे सुंदर सुंदर टॉपर तो है ना इस कलर के, आप लगाइए ना वही। फिर मुझे थोड़ा सा टेंशन कम हुआ, मैं बोली ठीक है, आपने अच्छे टाइम पर आपने एंट्री मारी और मुझे थोड़ा सा बताया, कह रहा देखिए एक से भले दो, मैं रहता हूँ तो आपको आइडिया देता रहता हूँ। <laughs> फिर ये कर लिया, ये रही वो कैंडी, अब लगाऊं कैसे, मैं सोचूं कितना अलग कलर हो गया, बहुत एकदम ज़मीन आसमान का फ़र्क। फिर भी मैंने एक दो कैंडी लगा दी थी क्योंकि उन्हें ऐसा ना लगे कि मतलब मैंने ऐसे ही बस बना दी। उसके बाद मेरे पास वो थी स्काई ब्लू कलर की, तो मैंने वो लगा दी। हैप्पी बर्थडे का यहाँ पे मेरे पास टैग था तो मैंने वो भी लगा दिया। ये सब मैं अपनी तरफ से ही लगा के, मतलब ये फिफ्टीन हंड्रेड में पूरा करके दे रही हूँ, ठीक है। वापस से बीच में भी एक छतरी थी वो भी मैंने लगा दिया। तो ऐसे करके मैंने Cake का लुक कंप्लीट किया। वैसे पूरा सिर्फ कैंडी लगी थी, कैंडी से ही पूरे Cake को डेकोरेट किया हुआ था ऊपर का हिस्सा, और नीचे एकदम नॉर्मल सिंपल ही था, ऐसे ही था, थोड़े थोड़े स्प्रिंकल लगे हुए थे। तो मैंने खुद से जितना एडिशन कर सकती थी किया। और Cake की पैकिंग ऐसे ही मैंने की, देखिए बहुत डर लग रहा था, एकदम अच्छे से सर जी की हेल्प से मैंने रख लिया, फटाफट से निकली, उनको दे के आई। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में। So thank you.